आपने अक्सर टीचर्स को डिजिटल ब्लैक बोर्ड पे पढ़ाते हुए देखा होगा और यदि आप एक टीचर्स हैं तो आपके मन में भी विचार आया होगा कि क्यों ना मैं भी इन टीचरों की तरह आसानी से डिजिटली पढ़ा पाऊँ। तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम अपने mobile phone की मदद से कैसे डिजिटली पढ़ा सकते हैं। तो इसके लिए हमें एक application की ज़रूरत पड़ने वाली है जिसका नाम है teaching board application. इस application का download link मैंने अपनी इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को।
तो सबसे पहले हम teaching board application को ओपन कर लेंगे। यहाँ पर आप देख पाएंगे teaching board application का आइकन कुछ इस प्रकार से दिखता है। जब teaching board application open हो जाएगा तो कुछ इस तरीके के इंटरफेस दिखाएगा। यहाँ पर ऊपर की तरफ हमें कुछ टूल्स देखने को मिलते हैं। इन टूल्स के समूह को हम टूल्स बार कहते हैं। यहाँ पर आप जब इस एरो पर क्लिक करेंगे तब इस टूल्स बार को आप हाइड कर पाएंगे और इसी तरीके से यदि आप इस राइट एरो पर क्लिक करेंगे तो इसको अपनी आवश्यकता अनुसार एडजस्ट भी कर पाएंगे। यहाँ पर सबसे पहला टूल्स मिलता है पेन टूल्स। इस टूल्स की मदद से आप यह इस ब्लैक बोर्ड में कुछ भी ड्रा कर पाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पर आप देखेंगे कुछ इसी तरीके से आप यहाँ पर बड़े आसानी से ड्रा कर सकते हैं। फिलहाल मैं इन सारी चीज़ों को हटा लेता हूँ। इसके बाद आप जब इस दूसरे बटन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर बहुत सारे टूल्स देखने को मिलेंगे। इनमें से पहला टूल्स है टेक्स्ट का। इस ऑप्शन की मदद से आप यहाँ पर अपने प्रोजेक्ट में टेक्स्ट को ऐड कर पाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पर आप देखेंगे यहाँ पर आप नीचे की ओर देखेंगे कि कुछ टूल्स हमें दिए हैं। इन टूल्स की मदद से हम अपने टेक्स्ट को एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर आप देखेंगे हम टेक्स्ट का अलाइनमेंट एंड टेक्स्ट की हाइट को कम ज़्यादा कर सकते हैं और इस पेंसिल वाले बटन पर क्लिक करके हम अपने टेक्स्ट को एडिट कर पाएंगे। फिलहाल मैं इसे पहले जैसा ही रखता हूं और चूँकि टेक्स्ट की आवश्यकता नहीं है तो इसीलिए हमें इसे भी हटा लेता हूं। इसी प्रकार से यदि आप पढ़ाने के टाइम यदि किसी इमेज के बारे में कुछ चर्चा करना चाहते हैं तब आप एक इमेज को गैलरी से जाकर ऐड कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप देख पाएंगे यहाँ पर भी हमें इमेज से रिलेटेड कुछ टूल्स देखने को मिलते हैं जिसकी मदद से हम अपने इमेज को एडजस्ट कर पाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पर आप देखेंगे हम अपनी इमेज को रोटेट कर पाएंगे और इसे अपनी आवश्यकता अनुसार कॉपी भी कर पाएंगे। आप यहाँ पर देख पाएंगे। फिलहाल मैं इस इमेज को हटा लेता हूँ।
यहाँ से मैं डिलीट बटन पर क्लिक करूँगा और इसे हटा लूँगा। कुछ इस तरीके से हमें यहाँ पर और टूल्स देखने को मिलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहाँ पर एक रेक्टेंगल को आपको ड्रा करके दिखाऊंगा, कुछ ऐसे। इसी प्रकार से यदि आप रेक्टेंगल्स की लाइन की वृत्त को कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तब आप यहाँ से कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप देख पाएंगे। फिलहाल मैं इसे भी हटा लेता हूँ। इसी तरीके से हमें और भी यहाँ टूल्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख पाएंगे एरो। हम यहाँ से एरो को भी ड्रा कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसकी लाइन वृत्त को कम करूँगा और यहाँ पर आपको एक एरो ड्रा करके दिखाऊंगा। यहाँ पर जब इस बटन पर आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर बहुत से प्रकार के एरो को ड्रा कर पाएंगे। आप अपनी आवश्यकता अनुसार ड्रा कर सकते हैं। कुछ ऐसे एग्जाम्पल के तौर पर देखेंगे और मैं एक और चूज करके दिखा देता हूँ, कुछ ऐसे। इसी तरीके से आप यहाँ पर और भी कुछ शेप्स को ड्रा कर पाएंगे बड़े आसानी से, कुछ ऐसे। यदि आप इनको नाम भी देना चाहते हैं तब आप यहाँ से इस बटन पर क्लिक करके इनको नाम भी दे पाएंगे। इसी तरीके से यहाँ पर बहुत सारे टूल्स दिए हुए हैं, पर मैं शायद इन सारे टूल्स के बारे में इस वीडियो में चर्चा नहीं कर सकता। इसी प्रकार से यदि आप इस प्रोजेक्ट में कार्य करते समय कुछ लिखना चाहते हैं और उसको अलग-अलग कलर में लिखना चाहते हैं तब आप यहाँ से उस कलर को भी चुन सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मैंने रेड को चुना है तो ये रेड में ड्रा होगा। इस तरीके से मैं यदि ग्रीन कलर में चुनूंगा तो ये ग्रीन में ड्रा होगा। इस तरीके से येलो, आप अपनी आवश्यकता अनुसार कोई भी कलर को चुन सकते हैं। जब हम इस डिलीट बटन पर क्लिक करते हैं तो हमारे बोर्ड में जो भी लिखा हुआ रहता है वो एक ही बार में पूरा का पूरा डिलीट हो जाता है। आप एग्जाम्पल के तौर पर देख पाएंगे। इसके बाद हमें दो बटन मिलते हैं, अंडू एंड रेडू। इन बटनों का उपयोग बहुत ही अच्छा होता है, तो आइए इनको हम सीखते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहाँ पर एक लाइन को लिए लेता हूँ और यहाँ पर एक लाइन को ड्रा करूँगा और यहाँ से जाकर मैं एक वर्टिकल लाइन को ड्रा करूँगा, कुछ ऐसे। अब यदि मैं चाहता हूँ कि ये लाइन जो है हमारी जो वर्टिकल लाइन है इसको मैं मुझे हटाना है, तो मैं यदि इरेजर के की मदद से इसे इरेज करूँगा तो शायद मैं इसे अच्छे से इरेज नहीं कर पाऊँगा, लेकिन यही काम हम अंडू के बटन से बड़ी आसानी से कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप देखेंगे कि मुझे इस वर्टिकल लाइन को हटाना है तो मैं इस अंडू बटन पर क्लिक करूँगा तो ये एक ही बार में पूरी की पूरी हट जाएगी। इस तरीके से रेडू बटन का उपयोग होता है। इसकी इसके उपयोग से हम एक स्टेप आगे की ओर जा सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप देखेंगे। फिलहाल मैं इसको डिलीट बटन पर क्लिक करके इसे हटा लेता हूँ।
इसी प्रकार से यहाँ पर लॉक बोर्ड का एक बटन मिलता है। जब इस बटन को आप ऑन कर देंगे और कुछ भी इस ब्लैक बोर्ड में ड्रा करना चाहेंगे तो आप ऐसा नहीं कर पाएंगे, यानी कि आप बोर्ड में कुछ भी ड्रा नहीं कर पाएंगे। फिलहाल मैं इसे ऑन रखता हूँ। इसके बाद यहाँ पर हमें मिलते हैं थ्री डॉट्स। इन डॉट्स की मदद से आइए क्या-क्या हम कर सकते हैं सीखते हैं। तो यहाँ पर हमें सबसे पहला बटन मिलता है सेव का बटन। इस बटन की मदद से हम अपने प्रोजेक्ट को सेव कर सकते हैं और अपनी मेमोरी में स्टोर कर सकते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर एक हमें गैलरी के तरीके का एक ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर हमने अब तक जितने भी प्रोजेक्ट बना रखे होते हैं वो यहाँ पर एक लिस्ट के रूप में सेव हो जाते हैं। इसके बाद हमें दूसरा मिलता है शेयर बटन। इस बटन की मदद से हम अपने प्रोजेक्ट को किसी भी प्रकार से कहीं भी शेयर कर सकते हैं। इसके बाद हमें यहाँ पर डाउनलोड बटन मिलता है। इसकी मदद से हम अपने प्रोजेक्ट को फाइल में स्टोर कर सकते हैं। इसके बाद हमें क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन मिलता है। इस ऑप्शन की मदद से हम एक न्यू प्रोजेक्ट को क्रिएट कर पाएंगे। इसके बाद यदि आप इस ब्लैक बोर्ड का कलर को चेंज करना चाहते हैं तब आप इस बटन पर क्लिक करेंगे और अपना आवश्यकता अनुसार कलर को चुन पाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पर मैंने इस कलर को चूज किया और मैंने इसे यहाँ से हटा दिया। इसी तरीके से यहाँ पर बहुत सारे कलर मिलते हैं। आप गैलरी से जाकर भी अपनी आवश्यकता अनुसार एक कलर चुन सकते हैं। यहाँ पर आप गैलरी का आइकन देख पाएंगे। इसके बाद हमें एक सेटिंग्स का टूल्स मिलता है जिसमें कुछ खास चीज़ें नहीं है तो इसके बारे में हम चर्चा नहीं करना चाहते। और यहाँ पर एक टिप्स का भी ऑप्शन मिलता है और यहाँ पर एक एग्जिट बटन होता है। अब आप यहाँ पर नीचे की ओर देखेंगे एक हमें पेज का बटन मिलता है जिसकी मदद से हम अपनी आवश्यकता अनुसार ज़्यादा से ज़्यादा पेज को ऐड कर पाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे पेज हमारे पास केवल एक पेज है और जब हम इस बटन पर क्लिक करेंगे तब आप इस नए पेज को ऐड कर पाएंगे। यदि आप किसी भी पेज को डिलीट करना चाहते हैं तब आप इस डिलीट बटन की मदद से उस पेज को डिलीट कर सकते हैं। हम चीज़ों को और बेहतर समझने के लिए सबसे पहले यहाँ पर कुछ ड्रा कर लेंगे। एग्जाम्पल के तौर पर मैं एक रेक्टेंगल को ड्रा करूँगा और इसके बाद मैं इस बटन पर जब क्लिक करूँगा तो मैं दूसरे पेज पर पहुँच जाऊँगा और यहाँ पर मैं एक लाइन को ड्रा करूँगा। हाँ, कुछ ऐसे, सॉरी, यहाँ पर वर्टिकल लाइन है तो मैं वर्टिकल लाइन को ही ड्रा कर लेता हूँ आपको बेहतर समझाने के लिए। इसी प्रकार से मैं यहाँ पर एक और पेज को ऐड करूँगा और यहाँ पर भी कुछ ड्रा कर लूँगा।
एग्जाम्पल के तौर पर मैं एक एरो को ड्रा करूँगा, कुछ ऐसे। अब आप यहाँ पर देख पाएंगे हमें जो ये पहला ऑप्शन देखने को मिल रहा है ये है सबसे लास्ट पेज में जाने के लिए। जब आप इस बटन पर एक बार क्लिक करेंगे तो आपकी प्रोजेक्ट में जितने भी पेज होंगे आप सबसे लास्ट वाले पेज में पहुंच जाएंगे। और इसी तरीके से ये सबसे फर्स्ट वाला पेज का बटन है। जब आप इस बटन पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले वाले पेज पर आ जाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पर आप देख पाएंगे। इसी तरीके से यदि आप एक एक पेज करके आगे बढ़ना चाहते हैं तब आप इस बटन पर क्लिक कर पाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पर आप देख सकते हैं। इसी तरीके से हमें यहाँ पर एक कॉपी पेज का बटन मिलता है जिसकी मदद से हम अपने पेज को कॉपी कर पाएंगे, यानी कि डुप्लीकेट कर पाएंगे। इसी प्रकार से हमें यहाँ पर एक और बटन देखने को मिलता है जो एनिमेशन का बटन है। यहाँ पर हमने जो जो भी कार्य किया होगा वो यहाँ पर एनिमेट होके आएगा। एग्जाम्पल के तौर पर आप देखेंगे कुछ ऐसे। फिलहाल मैं इस बटन को ज़्यादा उपयोगी नहीं मानता हूँ तो इसलिए मैं इसको आपको प्रेफर नहीं करूँगा। यहाँ पर सबसे लास्ट में हमें एक और ऑप्शन मिलता है जो है शेयर बटन का ऑप्शन। इस बटन की मदद से हम अपने प्रोजेक्ट को शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। यदि आप इसी प्रकार से और वीडियो प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।